हेलो दोस्तों, मैं हूँ Shiuly और आप सबका स्वागत है मेरी किचन में। आज हम बनाएंगे चिकन dum biryani. biryani के लिए सारे सामान मिला है, लेकिन फिर भी दही नहीं मिली, तो आज हम बिना दही के chicken biryani बनाएंगे। चलिए फटाफट देख लेते हैं कैसे बनानी है। chicken मैरिनेशन के मसाले के लिए मैंने लिया है तीन बड़े साइज़ का प्याज, रफली काट लिया। एक बड़ा साइज़ का टमाटर लिया है और यहाँ पर दस बारह कलियाँ लहसुन है और एक इंच जितना अदरक है। अदरक को स्लाइसेस में काट लिया ताकि अच्छे से पीस जाए। यह मैं 600 ग्राम chicken के लिए कर रही हूँ। तो इनको मैं अभी एक मिक्सर जार में ट्रांसफ़र कर लूँगी। मैंने ये बड़ा वाला मिक्सर का जार लिया है, इसमें हम डाल देंगे। मसाले मैंने डाल दिया है। अभी इसके अंदर डाल रही हूँ मैं हाफ़ टी स्पून जीरे और धनिया पाउडर डालेंगे एक टीस्पून। मेरे पास जीरे का पाउडर नहीं था, इसीलिए मैंने खड़े जीरे का इस्तेमाल किया है। आप चाहे तो खड़ा जीरा और खड़ा धनिया दोनों का इस्तेमाल कर सकते हैं। और यहाँ पर मैं डाल रही हूँ biryani मसाला। ये शाही biryani मसाला है जो बाज़ार में मिलता है रेडीमेड, वही है। डेढ़ टीस्पून भर के लेंगे। इसके साथ डालेंगे हाफ़ टी स्पून Shahi Garam Masala. ये घर पर बना है, रेसिपी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। और डाल रही हूँ स्वाद अनुसार लाल मिर्च पाउडर। लाल मिर्च पाउडर अपने स्वाद के हिसाब से ले लें। और थोड़ा सा हल्दी पाउडर डाल रही हूँ, थोड़ा सा। और यहाँ पर मैं डाल रही हूँ थोड़ा बादाम और थोड़ा काजू। काजू और बादाम को आधे घंटे के लिए भिगो कर लेना चाहिए था, लेकिन मैं बिल्कुल भूल गई थी। अभी इनका मैंने बहुत अच्छा सा महीन सा पेस्ट बना लिया है, आप देख सकते हैं। और ये जो ढक्कन में था वो भी मैंने चम्मच से निकाल के ले लिया है। अभी हमें chicken को मैरिनेट कर लेना है। ये देखिए chicken, यहाँ पर 600 ग्राम chicken है, बहुत अच्छे से मैंने धो लिया है और आप देख सकते हैं कि मैंने अच्छे से कट लगा लिया है। सारे chicken के पीसेस में मैंने कट लगाया है जितना हो सका, ताकि मसाला बिल्कुल अंदर तक जाए। अभी जो मसाला हमने पीस कर रखा है वो मसाला पूरा का पूरा यहाँ पर डाल देंगे। सिर्फ मसाला ही डालेंगे, मिक्सर जार को धोकर पानी नहीं डालेंगे। जितना हो सके हाथ से निकाल कर मैंने ले लिया है। अभी बहुत अच्छे से मिला लेना है। स्वाद अनुसार नमक डाल रही हूँ। 600 ग्राम chicken के लिए मैंने डेढ़ टीस्पून से थोड़ा सा ज़्यादा नमक डाला है। मुझे लगता है इतना परफेक्ट है सबके लिए। हाथ से बहुत अच्छे से हर एक chicken के पीस पर मसाला लगा देंगे।
अच्छे से रगड़ रगड़ के ऐसा करके मसाला लगा देंगे। देखिए हो चुका है। अभी इसको हमें ढक कर रख देना है मैरिनेट करने के लिए। हो सके तो फ्रिज में रखें, नॉर्मल चैम्बर में। एक से डेढ़ घंटे के लिए रख सकते हैं। मैं तो तीस चालीस मिनट के लिए रख रही हूँ। और यहाँ पर देखिए मैंने प्याज को फ्राई कर लिया है, क्रिस्पी अनियन जिसको बोलते हैं या बेरिस्ता बोल सकते हैं। इसको मैंने मीडियम हीट पर क्रिस्पी होने तक भून लिया है, मतलब डीप फ्राई कर लिया है। पूरा प्रोसेस मैंने दिखाया नहीं है क्योंकि उसमें वीडियो बहुत लंबा हो जाता। और यहाँ पर देखिए मैंने कुछ काजू और कुछ बादाम को फ्राई कर लिया है, हल्दी और नमक डाल के। नमक ना भी डाले तो भी चलता है, हल्दी भी ना डाले तो भी चलता है। और काजुओं को मैंने तोड़ लिया है ताकि दिखने में थोड़ा ज़्यादा दिखे। ये देखिए यहाँ पर देखिए मैंने पुदीना रखा है, फ्रेश पुदीना अच्छे से धोकर बारीक बारीक काट लिया है। और ये देखिए फ्रेश धनिया है, हरा धनिया, जिनको मैंने अच्छे से धोकर बारीक काट लिया है। और यहाँ पर मैंने कुछ आलू लिया है, तीन मीडियम साइज़ का आलू लिया है, एक एक को दो दो हिस्से में काटा है और ऐसा लाल करके भून लिया है नमक और हल्दी डाल के। और यहाँ लिया है मैंने थोड़ा सा दूध, दूध में डालेंगे केसर फूड कलर। आप चाहे तो केसर के धागे भी डाल सकते हैं गर्म दूध में, तो भी आपका कलर बहुत अच्छा बन जाएगा। लेकिन मेरे पास केसर के धागे नहीं थे तो मैंने केसर फूड कलर डाला है। अभी इसको रखेंगे साइड में, इसको हम biryani के ऊपर से यूज़ करेंगे। और यहाँ पर देखिए मैंने चावल को भिगो कर रखा था। मैंने चावल को आठ नौ बार धोया है बहुत अच्छे से, बिल्कुल साफ़ पानी आना तक। और अभी तीस से चालीस मिनट के लिए भीग चुका है। भीग कर देखिए चावल बहुत ही फूल चुका है और बहुत ही लंबे हो चुके हैं। अभी हमें चावल को कुक करना है। मैंने पानी बिठाया है सॉसपैन में। अभी हम डेढ़ टीस्पून नमक डालेंगे। यहाँ पर मैं आधा किलो चावल की biryani बनाने वाली हूँ। आधा किलो चावल के लिए डेढ़ टेबलस्पून नमक डालेंगे। नमक डाल के अच्छा सा उबाल आने देंगे। उबाल आने से पहले हम चावल नहीं डालेंगे। जब तक पानी में उबाल आ रहा है तब तक हम दम पर बिठाने के लिए हम chicken की तैयारी कर लेते हैं। मैंने प्रेशर Cooker लिया है एक, क्योंकि मैं प्रेशर Cooker में ही बनाने वाली हूँ। यहाँ पर देखिए मैंने कुछ तेज़ पत्ते लिया है, कुछ काली मिर्च लिया है आठ दस और छः सात लौंग लिया है और दो तीन इंच, दो से ढाई इंच जितना दालचीनी लिया है। अभी कूकर के नीचे तेज़ पत्ते फैला देंगे, बहुत अच्छे से फैला देंगे। इससे क्या होगा कि chicken नीचे चिपकने का चांस बहुत ही कम हो जाएगा। और इसके ऊपर खड़े मसाले ऐसे ही फैला देंगे, बिखरा देंगे।
अभी हम डालेंगे थोड़ा सा तेल। यहाँ पर मैं रिफाइन ऑयल का यूज़ कर रही हूँ और ये वही तेल है जिस तेल में मैंने प्याज को फ्राई किया था। आप चाहे तो सरसों का तेल या घी का इस्तेमाल कर सकते हैं। और तेल मैंने बहुत ही कम डाला है क्योंकि biryani में ज़्यादा तेल मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं है। अभी हम chicken को इसके ऊपर अच्छे से फैला के रख देंगे, अच्छा से लेवल करके रख देंगे। हमारा chicken बिल्कुल तैयार हो चुका है दम पर बैठने के लिए। अभी यहाँ पर देखिए पानी में उबाल आ चुका है। अभी इस पानी से निकाल कर इस पानी में डाल देंगे हम चावल को। चावल डालने के बाद हमें ज़्यादा हिलाना नहीं है, बहुत ही संभाल कर हिलाना है ताकि चावल हमारा टूटे ना। यहाँ पर हमें सेवेंटी टू सेवेंटी फाइव परसेंट तक चावल को कुक कर लेना है क्योंकि हम chicken को कच्चा बिठा रहा है। अगर chicken को आप हाफ कुक करके बिठाते हैं तो आपका यहाँ ninety two ninety five percent तक कुक करना पड़ेगा, लेकिन मैं कच्चा बिठा रही हूँ। तो कितना कुक करना है मैं आपको ज़रूर दिखा दूँगी। अभी एक बार दिखाती हूँ, देखिए ये चावल को मैं जब दबाती हूँ तो ये टूट जाता है। इसको और भी कुक करना है थोड़ा। अब देखिए दोबारा एक बार देख लीजिए, बहुत ही संभाल कर चलाना है यहाँ। मैं चावल को हाथ से दबाती हूँ, ये देखिए दबाने से चावल तो टूटता है, लेकिन अगर ज़ोर से दबाओ तो ये हल्का सा मैश होता है। धीरे से दबाओ तो ये टूट जाता है और थोड़ा सा ज़ोर लगाओ तो ये मैश होता है, लेकिन हाथ में बहुत ही कड़क लगता है। बस यहाँ तक ही हमें पकाना था। और यहाँ पर chicken के ऊपर हम आलू को फैला देते हैं दम पर बिठाने के लिए। यहाँ पर थोड़ा सा क्रिस्पी अनियन डालना था इसके ऊपर, chicken के ऊपर, लेकिन मैं बिल्कुल भूल गई थी। आप यहाँ पर डाल लीजिएगा थोड़ा। इसके ऊपर हम चावल डालेंगे, ऐसा करके छन्नी से निकालेंगे और डायरेक्टली chicken के ऊपर डाल देंगे, पानी निकाल देंगे। ऐसा करके सारे चावलों को हम डाल लेंगे। हम थोड़ा सा चावल का पानी बचा कर रखेंगे क्योंकि हमें इसमें थोड़ा सा पानी का भी इस्तेमाल करना है। तो सादा पानी से अच्छा है चावल का पानी ही डाल लें क्योंकि इसमें चावल की खुशबू और स्वाद सब कुछ है। ये देखिए थोड़ा सा पानी, मतलब आधी कटोरी पानी इस बार मैं डाल रही हूँ। अभी हम डालेंगे कुछ हरी मिर्च, आप चाहे तो ज़्यादा भी डाल सकते हैं, मैंने चार ही डाला है। इसके ऊपर हम डालेंगे ये प्याज की बरिस्ता।
chicken के ऊपर थोड़ा डाल लीजिएगा, मैं बिल्कुल भूल गई थी। मैंने बरिस्ता बनाया था दो लेयर में डालने के लिए, लेकिन आ, मैं एक ही लेयर पर डाल रही हूँ, इसीलिए थोड़ा ज़्यादा दिख रहा है। दो लेयर बनाकर, मतलब चावल को दो लेयर बनाकर डालना था तो अच्छा होता, लेकिन मेरी बच्ची की वजह से बहुत ही गड़बड़ी करनी पड़ी, तो इसीलिए मैं एक ही लेयर में डाल रही हूँ सब कुछ, ताकि जल्दी जल्दी हो जाए। ऊपर से ये काजू और बादाम फैला देते हैं। धनिया और पुदीना मैंने डाल दिया है, आप देख सकते हैं। काजू और बादाम भी मैंने डाल दिया है। अभी हम ये कलर का दूध इसके ऊपर डाल देंगे। गैप गैप करके डालेंगे ताकि सफ़ेद चावल भी रहे और कलर वाला चावल भी हमें मिले। यहाँ पर ये है गुलाब जल। गुलाब जल डालेंगे एक टेबल चम्मच, फैलाकर डाल देंगे। और ये है केवड़ा जल। केवड़ा जल भी एक टेबल चम्मच डालेंगे, थोड़ा सा कम डालेंगे। केवड़ा जल से ही biryani की खुशबू बहुत ही अच्छी आती है। और ये है थोड़ा सा biryani का मसाला, शाही biryani मसाला, जो कि पहले भी मैंने डाला है। ये ऊपर से हाफ टी स्पून मैंने छिड़का दिया है। ढक्कन का रबर और सीटी कुछ भी मैंने निकाला नहीं है, ऐसे ही ढक्कन बंद कर देंगे और हीट पर बिठाएंगे। पहले 10 से 15 मिनट हम मीडियम हीट पर कुक करेंगे। प्रेशर Cooker का गैस्केट और सीटी यहाँ पर हम जब दम पर बिठाते हैं और आटा लगा के इसका ढक्कन बंद कर देते हैं साइड से, वो काम करेगा। इसका और कोई एक्स्ट्रा काम नहीं है। अभी मीडियम हीट पर कुक करते हुए हमारा 12 मिनट हो चुका है। अभी हम क्या करेंगे, ये देखिए एक तवा है रोटी का, ये तवा इसके नीचे लगा देंगे। प्रेशर Cooker के नीचे तवा लगा देंगे और तवे के ऊपर प्रेशर Cooker रख के हम कुक करेंगे 30 से 35 मिनट। शुरू में हीट को मीडियम ही रखेंगे, 10 मिनट बाद इसको लो कर देंगे बिल्कुल, और टोटल मिलाकर 30 से 35 मिनट कुक करेंगे। मैंने इसके ऊपर घी डालना भूल गई थी, आप चाहे तो स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन biryani में घी की खुशबू बहुत अच्छी आती है। थोड़ा सा मैंने घी डाल दिया है और ढक्कन को बंद कर दिया है। अभी वेट करते हैं 30 से 35 मिनट तक। शुरू में मीडियम हीट और उसके बाद लो हीट। 35 मिनट हो चुका है, मैंने निकाल लिया है। अब मैं थोड़ा सा चेक कर लूँगी। साइड से ऐसा करके देख लेना है कि नीचे पानी दिखता है कि नहीं। अगर पानी नहीं है तो आपकी biryani फुल्ली कुक हो चुकी है, और अगर थोड़ा पानी दिखता है तो इसको और 5-10 मिनट के लिए बिठा लीजिए, तो ये फुल्ली कुक हो जाएगा। चलिए मेरा तो हो चुका है, इसके नीचे कोई पानी नहीं दिख रहा है। अभी ढक्कन लगाकर 10-12 मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे। उसके बाद हम इसको सर्व करेंगे।
देखिए दोस्तों, कितना खिला खिला चावल बना है। बहुत ही खिला खिला चावल बना है, एक दूसरे के साथ बिल्कुल नहीं चिपका है। आप देखकर बिल्कुल समझ रहे होंगे। ये देखिए, मैं पास से दिखाती हूँ। बहुत ही अच्छी biryani बनी है दोस्तों, और chicken भी बहुत अच्छे से गल चुकी है। देखिए दोस्तों, दिखने में कितना बढ़िया लग रहा है और खाने में भी ये बहुत ही बढ़िया बनी है। आपको chicken देखकर ही समझ आ रहा होगा कि कितने अच्छे से गल चुका है। बहुत ही आसान प्रोसेस में बहुत ही फटाफट मैंने बनाया है, बिल्कुल भी झमेला नहीं है, लेकिन बिना दही के बनाया है। खाने में बहुत ही अच्छा है। आपके पास भी अगर दही ना हो और आपको भी biryani खाने का मन हो तो आप इस तरह से ज़रूर ट्राई करें, आपको भी बहुत पसंद आएगी। और अगर आप मेरी रेसिपी को ट्राई करते हैं तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको कैसी लगी। चलिए दोस्तों, आज के लिए यहाँ तक ही। मिलती हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए सेफ रहे, स्वस्थ रहे और खाते रहे। Bye bye.